नमस्कार, सबी विद्यार्थियों का एक बार फिर से एग्री कोचिंग बाई विकास सर परिवार में स्वागत करता हूँ हम लोग रोज एग्रिकल्चर के बहतरीन परशनों के साथ मुलाकात करते हैं जैसा कि आप लोगों को पता है किर्सी विग्यान से समधित जितने भी एक्जाम होते हैं जाए ICR, HO, BHU, FO, IBPS, एग्रिकल्चर TGT, PGT, एग्रिकल्चर TA, CAN supervisor जो भी इस तरीकी के एक्जाम होते हैं उनकी तैयारी से समधित परशनों को रोजानाल लेकर आते हैं प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारी चैनल से जुड़े हैं सबका हमेगरी कोचिंग भाई विकासर परिवार में स्वागत करते हैं आज की जो कलास हमारी रहने वाली है, सस्विग्यान यानि कि एग्रोनामी से रहेगी सो अपरिशनों को लेके आए हैं, जो की मोस्ट और इंपोर्टेंट कोचिंग रहने वाले हैं टीए और कैन सुपरवाइजर के एग्जाम के लिए तो तैयार हो जाएए, फर्स्ट कोचिंग आपके स्क्रीन पर है फर्स्ट कोचिंग कह रहा है, सस्विग्यान जिसको एग्रोनामी कहा जाता है इसके जनक कौन है? जैंत्रोटोल, आर्नोन, पीटर ड्रेकसनजी या लिविंग तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जगा C ओप्शन ठीक है, पीटर ड्रेकसनजी ये हैं सस्विग्यान के जनक कोचिंग आपर देखेंगे दो, सब्ध, जिसका कौनसा सब्ध? एग्रोनामी की उत्पत्ती हुई है, आपको बताना है एग्रोनामी जो शब्ध है, इसकी उत्पत्ती किस भासा से है? लेटिन, ग्रीक, अंग्रेजी या फ्रेंच, काफी अच्छा कोशन है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जागा, यहाँ बी ओप्शन हो जागा, यानि ग्रीक, ठीक है, लोजी शब्ध आया है, तो ग्रीक हो जागा, अगर कल्चर शब्ध आते हैं, किसी वाट के पिछे, तो हो जागा, सी ओप्शन, यानि कि 972, सी ओप्शन यहाँ पर राइट आंसर, कोशन अब देखेंगे, चार, निम्न में से कौन सी फसलों में कार्वनिक खेती अधिक लाब उपरद है, धाने वाली फसले, दलहनी फसले, गन्ना या उच कीमत वाली फसले, तो यहाँ पर बतान है, ध्यान पूरवक पढ़िए और एंसर दीजिए, कार्वनिक खेती में निम्न में से कौन से संतुप्त नहीं की जाती है, इसमें से बताना है, कार्वनिक खेती में कौन से संतुप्त नहीं की जाती है, इसमें से, सीवेज, सलेज का उप्योग, आर असायनी केटनाश्यों का पी परियोग किया जाता है लेकिन सीवेज और सलज का उपयोग नहीं किया जाता है तो यहाँ पर जो हमारा correct answer हो जागा A option हो जागा A option यहाँ पर right answer हो जागा या question number देखेंगे 6 question आपके screen पर है भारत वर्स में परमानित कारवनिक खेती के अंतरगत वर्तमान में कितना छेत्रफल है 5.5 million hectare 3.5 million hectare या 1.5 million hectare या 1.5 million hectare तो 6 का जो correct answer हो जागा यहाँ पर 3.5 million hectare B option यहाँ पर right answer हो जागा question अब देखेंगे 7 चारा गाय भूमी पर बहु वर्सी एकाश्ट परजातियों को उगानी की विधी किस नाम से जानी जाती है करिश्री चारा गाय पदद्थी 1.4 गाय पदद्थी या करिश्री बागवानी पदद्थी या उप्रोक्त में से कोई नहीं इसका जो correct answer हो जागा वन चारा गाय पद्दती ठीक है बी ओप्षन यहाँ पर राइट एंसर हो जागा कोश्चन जामर चालेंगे आठ पर आठ नबर कोश्चन आपकी स्क्रीन पर है एलियन वीड कौन सा है इसमें से बताना है एलियन वीड कौन सा है चीनो पोडियम एलबम इसको बत्वों कहते हैं पर्थेनियम हिस्टेरोफोरस या एकलिप्टा, एलबा या इनमें से कोई नहीं तो इसका बी ओप्षन राइट एंसर हो जागा इसको एलियन वीड कहा जाता है पर्थेनियम हिस्टेरोफोरस ठीक है याद रख करेंगे कोईशन अब देखेंगे 9 निम आई सी ए आर संस्थाओं में से त्रीवेंद्रम में है इसमें से बताना कौन सी एक आई सी आर की संस्था है जो त्रीवेंद्रम में इस्तित है CPRI, CTRI या CP, CRI या CT या CT CRI ठीक है तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जागा वो हो जागा D option ठीक है D option यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जागा CT, CTRI ठीक है तो देख लेते हैं आगे जो हमारा करेक्ट आंसर था वो था CT, CTRI ठीक है जिसका पुरा नाम होता Central Tebeco Central Tuber Crop Research Institute कहा है त्रिवेंद्रम केरला में ठीक है और बाकी अगर पूछे कसार गोड केरला में पूछे Central Plantation Crop Research Institute जिसको CP, CRI की नाम से जाना जाता है अगर पूछे Central Tebeco Research Institute जिसको CTRI की नाम से जाना जाता है कहाँ पर है राजमंदरी ठीक है आंदर परदेश में इस्तित है अगर पूछे Central Petito Research Institute जिसको CP, CRI का जाता है कूफरी, सिमला के अंदर इस्तित है ठीक है यह सब रिसर्च इस्टेशन जो है आपको याद होनी चाहिए कोश्चन नबर चलते हैं 10 पर 10 नबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है इन में से किस फसल में संकर ओज का वेबसाइक उप्योग नहीं हो रहा है ठीक है यहाँ पर नहीं पूछ रहा है धान, गेहू, मक्का या बाजरा तो किस में नहीं हो रहा है तो गेहू में नहीं हो रहा से ब्रेजा का कौन सिए ब्रेज़ का感 सिदैंट ब्रेज का जुंसिह ब्रेज ऑ्ल्रेज हора यह ब्रेज का नाईग क्रक्ट अंसर हो जाएगा वह जाएगा ब्रेज रांध की न सब्सका correct answer हो जागा brace का जूंसी है question number चलते हैं 12 question आपके screen पर आ चुका है गंदे की मुखे उगाई जाने वाली जातियों की संख्या है गंदे की कितनी जातियों उगाई जा सकती है 2, 3, 4 या 5 इसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा 3, यानि B option यहाँ पर right answer हो जागा गंदे की उगाई जाने वाली मुखे जातियों तीन परकार की होती है कौन कौन सी सिकेरम आपसी नेरम सिकेरम बारवरी सिकेरम साइनेंसिस ठीक है यह तीनों आप नाम याद रखेंगे question number चलते हैं 13 पर सरसों के बीज की मातरा प्रती हेक्टेर कितनी लगती है 10 से 12 किलोग्राम 8 से 10 1 से 2 या 4 से 5 काफी अच्छा question है important question है तो सरसों की बीजदर लगेगी एक हेक्टेर में 4 से 5 किलोग्राम D option यहाँ पर right answer हो जागा question number चलेंगे 14 पर 14 number question आपके screen पर आचुका है एक ही खेत में नारियल, काली मिर्च और हल्दी के साथ-साथ फसल लेने की परणाली कहलाती है ठीक है अगर एक ही खेत हो उसके अंदर नारियल, काली मिर्च, हल्दी अगर इन फसलों को भी हम साथ में ले रहे हैं तो वो क्या कहलाईगी हे रिले क्रापिंग, मल्टी स्ट्राइड क्रापिंग या मल्टी क्रापिंग या इनलर क्रापिंग तो इसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा B option मल्टी स्ट्राइड क्रापिंग ठीक है यहाँ देख सकते हैं व्यक्या में लिखा हुआ है एक ही खेत में एक साथ अलग-अलग उचाई पर फसलें उगाना बहु मंजली या मल्टी स्ट्राइड फसल पद्ध कहलता है या समानिता कहां पर किया जाता है इस परकार से केरल में ठीक है केरल राज्य में अपनाय और ल्रेंधास चटागरी काम नहीं है क्वालेगा रखेसे हमें लिखा हुगगा विल फ्रेग में लिखा हुगा है question number 16 आपके screen पर आ चुका है paraquart किस परकार का साखनासी है selective है non-selective है organic है या systematic है तो इसका जो correct answer हो जागा यहाँ पर B option ठीक है non-selective खरपतवार नासी होता paraquart यह याद रखेंगे यहाँ देख सकते हैं चाहे paraquart पूछे चाहे dicot पूछे दोनों ही क्या है non-selective खरपतवार नासी है यह होता क्या है इनको आख रिशित छेत्रों में यहाँ फसल उगाने से पूरू परियोग करते हैं तथा इनसे पोधों के संपर्क में आने वाले भाग ही नश्ट होता है इसलिए संपर्क साथ नासी कहलाते है याद रखेंगे कोश्चन नबर चलते हैं 17 पर 17 नबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर आज चुका है वह है खरपतवार जिसमें औसधिये गुण पाए जाती है चीनों पोडियम एलबम सोरगम हेले पैंस या ट्रेफोसिया पूरपूरिया या इनमें से कोई नहीं तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जागा वो हो जागा C option ट्रेफोसिया पूरपूरिया C option यहाँ पर राइट एंसर कोश्चन नमबर देखेंगे 18 खरीफ दलहनी फसलों में फसल खर्पतवार परतिस परदा कौन सी करांती कवस्था रहती है यहाँ पर खरीफ दलहनी फसलों में पूछ रहा ना कि रवी बुवाई से 15 दिन तक 15 से 30 दिन तक 30 से 45 दिन तक 45 से 60 दिन तक काफी अच्छा कोश्चन है तो इसका जो करेक्ट टैंसर हो जगा वो बी ओप्शन हो जगा 15 से 30 दिन तक ठीक है बी ओप्शन यहाँ पर राई टैंसर हो जगा अगर रवी का पूछे रवी दलहनी फसलों के लिए अगर पूछे तो आप कितने करांती कवस्था आप बताएंगे 30 से लेके 45 दिन ठीक है रवी का पूछे तो 30 से 45 दिन खरीव का पूछे तो 15 से 30 दिन दोनों ही चीज़ें आपको याद रखना है कोशन नमबर चलते हैं 19 नमबर कोशन आपके स्क्रीन पर आ चुका है मोथा का वन्सकाल चलता है बीच दोरा तनी के टुकड़ू दोरा बल्ब दोरा या गांठे दोरा काफी आसान कोशन है तो इसका D option यहाँ पर राइट हैं सोर जग गांठो दोरा ठीक है याँ देख सकते हैं गांठे मोथे के तनी का रुपांतरन है इनहीं को ट्यूबर्स के दोरा ही मोथे का वानास्पतिक परवर्धन होता है ठीक है कोशन नमबर देखेंगे 20 20 नमबर कोशन आपके स्क्रीन पर है दिरगा स्थाइक्ता वाला साकनासी है पैराकवाट या पैंडा मेथलीन 240 या गलाइफोसेट तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जगा यहाँ पर c option 240 240 साकनासी का आफसेज खेत में 3-4 सप्ताय तक रहता है जबकि ट्राइजिन्स का अगर पूछे तो इसका 1-2 वर्ष तक रहता है ठीक है इसका प्रभाव 1-2 वर्ष तक रहता है ट्राइजिन्स का जबकि 240 का 3-4 सप्ताय तक रहता है यह भी एक्जाम में कोशन बहुत बार पूछा गया है कोशन नमपर देखेंगे एक कैस रूखडी जिसको इस्ट्राइगा बोल जाता है खरपतवार किस फसल का सहचर पर जीवी खरपतवार है बाजरा का, मक्का का, मोट का या गौार का तो 21 का जो हमारा करेक्ट एंसर हो जगा यह बाजरा का है ठीक है, यह ओप्शन यहाँ पर राइट एंसर हो जगा कोशन नमपर देखेंगे 22 मौसम के आधार पर खरपतवारों के वरगी करण में इन खरपतवारों को कहते हैं ठीक है, मौसम के अधार पर खर्पतवारों को वरगी करण में इन खर्पतवारों क्या कहा जाता है, option देख लेते हैं, option आपके screen पर आ चुके हैं, एक दाल वाले खर्पतवार, द्वी दाल वाले खर्पतवार, बहु वर्षिय खर्पतवार या obligates खर्पतवार, तो इसका जो प्याजी के नाम से जाना जाता है, यह प्याजी का विज्ञानिक नाम है, किस मौसम में उगाए जाने वाला खर्पतवार है, रवी या खरीफ, जायत या गर्मियों में, तो S4 डेलस, टेनुफोलियस, प्याजी यह खर्पतवार हो जाएगी, किस सीजन की, रवी की, ठीक ह यह option यहाँ पर right answer हो जाएगा, question number 24, फ्लेरिस माइनल एक मुख के खर्पतवार है, गेहु का, धान का, चने का, या उप्रोक्समेल से कोई नहीं, तो इसका correct answer हो जाएगा गेहु का, ठीक है, गेहु का खर्पतवार है, फ्लेरिस माइनल, इसको अनिनाम से भी जाना जाता है कौन-कौन से अनिनाम है, जैसे इसको, यह गेहु का क्या होता है, नकल्ची खर्पतवार होता है, एक तो यह याद रखना है, इसको गेहुसा के नाम से जानते हैं, गुली डंडा के नाम से जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि इसका जो पतियों का अकार है, या इसका सरीर की स वेट जो हता है, दो ग्राम होता है, गियहूं का अगर दानों का परिछन भार पूछे, तो आपको याद रखना है, 40 से लेके 42 ग्राम, ठीक है, काफी इंपोर्टेंट चीजी हैं ये, कोशन नबर चलते हैं, 25, 25 नबर कोशन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, ध्यान पूरक प हो जाएगा, वो हो जाएगा C option, कोसों से, याद रखेंगे, कोशन नबर 26, चीनो पोडियम मुरेल, किस रीतु का खरपतवार है, खरीफ, ग्रिश्प, रवी या इन में से कोई नहीं, तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा C option, रवी, C option यहाँ पर प्री प्लांटिंग, या प्री इमर्जेंस, या पोस्ट इमर्जेंस, या पोस्ट प्लांटिंग, तो इन चावरों में से बताएगे, कौन सा करेक्ट एंसर हो जाएगा, तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा, प्री प्लांटिंग, ठीक है, यह option यहाँ पर राइट एंसर ह जागा कोश्चन नमबर चलते हैं 28 पर 28 नमबर कोश्चन आपके स्क्रीन पर आचुका है कि खर्पतवार नासी रसायन के लगातार लंबे समय तक परियोग करने से निमनी लिखित में से कि खर्पतवार विक्रित उतपन हो जाती है कि खर्पतवार नासी रसायन के लगातार अगर लंबे समय तक परियोग करने से क्या होता है तो कौन से खदरनाग भी करती उत्पन हो जाती है या कहां पर उत्पन होती है तो भूमी पर उत्पन होगी याद रखें कि D option यहां पर right answer है question number देखींगे खर्पतवार नासी रसायन जो खर्पतवार नश्ट करने हितू उपियोग किये जाते हैं निमेटिसाइड पेस्टिसाइड या फंजिसाइड या इनमें से कोई नहीं तो इसका जो correct answer हो जागा B option पेस्टिसाइड कहा जाता है ठीक है पेस्टिसाइड का साथिक आर्थ होता है कि बिस बिस मतलब जो जहर होता है जो की पीड़को को मारने का काम करता हो ठीक है ऐसा बिस जो पीड़को को मारने का काम करता हो उसी क्या कहते है पेस्टिसाइड कहते है इनमें जैसे कीट नासी, साक नासी, फंफोन नासी, चूहा नासी या सूत्र क्रीमी नासी, या बरूति नासी ये सब रसाइन जितने भी हैं, ये सब पेस्टी साइड केंतरगत आते हैं Question number चलते हैं, 30 पर Question number 30 आपके स्क्रीन पर आचुका है निमने में से धान का हुबहू, खरपतवार कौन सा है? ठीक है? तो इन चारों से बताइए कौन सा correct answer है तो धान का हुबहू, खरपतवार हो जागा है यहाँ पर D option ठीक है? इकाइनो, कलोवा, कौनम D option यहाँ पर right answer Question number 31 लगू कि सानुदारा परियुक्त निंदा नासी ओजार कौन सा है? ठीक है, we decide tools बताना कौन सा है? भावडा, कल्टिवेटर, हैंड हो या ब्लेड हैरो तो इसका correct answer हो जाएगा, हैंड हो ठीक है? यह एक परकार का क्या है? we decide tools है, यह अंत्र है Question number 32 निंदा खरपतवारों में जो ग्रेमेनी कुल से संबंदित है Cypress, Rodentus, Braceka, Sinensis या Argymon, Mexicana या Sorghum, Helpens इन चारों में से बताएगे कौन सा correct answer हो जाएगा तो इसका जो correct answer हो जाएगा वो हो जाएगा Sorghum, Helpens ठीक है, D option यहाँ पर right answer हो जाएगा यह जोर फसल का नकल्ची खरपतवार है, ठीक है? जिसको बरू की नाम से भी जाना जाता है ठीक है, बरू की नाम से जाना जाता है, इसको याद रखेंगे Question number चलते हैं, 33 33 number question आपके screen पर आचुका है ध्यान पूरुवक पढ़िए और इसका answer दीजिए निम्न खरपतवारों में कौन सा मिर्दा नतरजन में वृधि करता है ठीक है, आपको बताना कौन सा इसा खरपतवार है, जो मिर्दा नतरजन में वृधि करता है लूकस आसपेरा, मेली लोटस इंडिका, या हरियाली घास, या लेंटाना कैमरा तो इसका जो correct tensor हो जागा, B option, मेली लोटस इंडिका, B option यहाँ पर right tensor हो जागा यह एक वरकार के leguminasi कुल का खरपतवार है, ठीक है, पूछ सकता है, इसकी कुल family पूछ सकता है, तो मेली लोटस इंडिका जो है leguminasi family से भी लोग करता है, याद रखेंगे question number चलते हैं, 34, 34 number question आपकी screen पर आ चुका है निम्द खरपतवारों में से कौन सा solenasi कुल से संबंधित है, सिलोसिया, आरजेंटिया, या solenum, जेंथो कार्पम, सेकेरम, पुंजा, या लॉरियम, रेडियम, इन चारों में से बताएगे कौन सा correct answer हो जागा, तो इसका correct answer हो जागा question number 35, चावल की उत्पादक्ता सबसे अधिक किस राज्य में होती है, हर्याना में, पश्री मंगाल, पंजाब या उत्तर प्रदेश, तो इसका correct answer हो जागा, पंजाब, ठीक है, यहाँ पर productivity पूछ रहा है, उत्पादक्ता पूछ रहा है, इसलिए पंजाब हो जाएगा question number 36, चावल उगाने के आपरमपरागत छेत्र कौन से है, उत्तर परदेश, बिहार, पश्री मंगाल, उडिशा, या तमिल लाडु, आंदर परदेश, पंजाब और हर्याना, इसका जो correct answer हो जागा, पंजाब और हर्याना, D option यहाँ पर right answer हो जागा, यह आपर परमपरागत छेत्र माने गए हैं, चावल उगाने के, ठीक है, D option है, यहाँ रखेंगे, right answer, question नमपर चलते हैं, 37, 37 नमपर question आपकी screen पर है, स्क्रीन किस से संबंदित हैं, agro, agro, meteorology, जीवान विग्यान या remote sensing से, इनका जो संबंद है, वो हो जागा, agro, meteorology से, ठीक है, यह option यहाँ पर right answer हो जागा, question नमपर देखेंगे, 38, 38 नमपर question कर रहा है, बादलों के आवरण को मापने की इकाई क्या कहलाती है, ठीक है, बादलों के आवरण को मापने की इकाई आपको बताना है, क्या है, देखते है option, option आपके screen पर आचुके हैं, परतिसत, octa, या किलो मीटर परतिगंटा, या मीमी परतिदिन, तो इसका correct answer हो जागा B option, ठीक है, octa कहा जाता है, B option यहाँ पर right answer, question नमपर देखेंगा 49, निमन में से कौन सी फसल पो AC कुल से नहीं है, यहाँ पर नहीं देखेंगे, ठीक है, यानि पो AC कुल से संबंदित नहीं है, नेपियर, गन्ना, पैराघास या अलसी, तो यहाँ पर देखें पोधा है, ठीक है, इसकी जो family होती है, lineacy है, ठीक है, lineacy family से भी लोग करता है, question नमपर देखेंगे 40, दुवेर्सिया फसल का उधारन है, आपको बताना है, दुवेर्सिया फसल का उधारन है कौन सा है, तंबाकु, चुकंदर, मक्का या रिजका, तो इसका जो correct answer हो जागा और यहाँ पर देखेंगे पालक, प्याज, गोभी, ठीक है, यह सब कितने हैं, दुवेर्सिया के, जबकि रिजका, एक वर्सिया और बहु वर्सिया में तीन प्रकार की होती है, ठीक है, बहु वर्सिया में जैसे आपके हो जाएंगी, परवल, परवल जो है, बहु वर्सि समुंदर सतह कहीं मान का होता है एक चोथाई एक तीहाई आधा या बराबर तुसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा C option यानि कि आधा ठीक है C option यहाँ पर right answer question number देखें कि 42 एनिमो मीटर का उपयोग को मापनी के लिए किया जाता है ठीक है एनिमो मीटर का परियोग क्या मापनी के लिए किया जाता है वायू की गती वायू की दिशा सौर विखरन या वायू मंडल का दाब तो इसका जो correct answer हो जागा वायू की गती यह option यहाँ पर right answer हो जागा कोशन नमर देखेंगे 43 43 नमर कोशन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दलहनी फसलों में एक पैकट रायजोबियम कल्चर के कितना किलोग्राम बीज को बीजोब चारित किया जा सकता है पांच किलोग्राम दस किलोग्राम पंदरा या बीस तो इसका जो correct answer हो जगा यहाँ पर 10 किलोग्राम बीज को उप्चारित कर सकते हैं एक अगर पैकट है किसका रायजोबियम कल्चर का ठीक है याद करेंगे एक हेक्टर दलहनी फसल के लिए तीन पैकट रायजोबियम कल्चर का परियोग किया जाता है अगर एक हेक्टर में परियोग करना है दलहनी फसलों के ल सोयल का pH जो रखा जाता है वो कितना रखा जाता है चार से छे के लगभग रखा जाता है यह option यहाँ पर right answer हो जाएगा दोस्तों कोश्चनों की संक्या आधिक है इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी कराने के कोशिस कर रहे हैं कोश्चन नमबर 45 आपके screen पर आ चुका है काफी अच्छा कोश्चन है संभावी वास्व सर्जयन जिसको PET कहा जाता है किस धात निमनलिकित में से किस विज्ञानिक ने दिया था थोर्थवेट बलेनिक रीडस पैनमेन या ड्रासी तो इसका जो करेक्ट एंसोर हो जागा थोर्थवेट यह option यहाँ पर right answer हो जागा कोश्चन नमर देखेंगे 46 संकर का पास hybrid cotton के जनक कौन है यस यच सल जी यच हल सी टी पटेल या बीपी पॉल तो इसका जो करेक्ट एंसोर हो जागा है यहाँ पर वो हो जागा सी ओप्शन सी टी पटेल ठीक है यहाँ देख सकते हैं इन्होंने भारत में गुजरात एगरि किया था कोश्चन नमर चलते हैं 47 47 नमर कोश्चन आपकी स्क्रीन पर है वारा लचमी किस फहसल की एक जैसा संकर है ठीक है आपको बताना है वारा लचमी किस फहसल का एक जैसा संकर है कपास टमाटर आलू या गन्ना तो इसका correct एंसर हो जागा कपास ठीक है यह option यहाँ right answer हो जगा, question अब बर देखेंगे 48, अधो भूमी अंकुरन होता है, hypo, hypo GL germination किस में होता है option देखते हैं, hypo GL पूछ रहा है, ठीक है option आपके screen पर आ चुके है, अरहर चना मसूर, राजमा मूं उडद चना, या मूं उडद चना, या अरहर राजमा मसूर, इन चारों में से बताईए, कौन सा correct answer हो जागा, तो इसका जो correct answer हो जागा a option हो जागा, अरहर चना, मसूर, ठीक है ये तीनों ही तीनों उडदारण किस के हैं, hypo GL के हैं, यहाँ पर देख सकते हैं खरीफ दलहनी फसलों में epGL अंकुरन होता है, ठीक है, जितनी भी खरीफ वाली दलहनी फसलों होती है उनमें epGL होता है ना कि hypo GL, लेकिन एक इसका अपवाद है अरहर, इसलिए इसमें समलित किया गया है, hypo GL में इसको डाल दिया गया है, जबकि रवी वाली जितनी दलहनी फसले होती है, सब hypo GL होती है और खरीफ वाली जितनी भी फसले होती है सब epGL होती है, लेकिन अरहर को छोड़ कर, कोशन नमबर चलते है 49, 49 नमबर कोशन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है बून बून सिचाई की टाइफून विधी काम में ली जाती है चना में, आम में, गन्ना में या कपास में तो टाइफून विधी का परियोग हम गन्ना के अंदर करते हैं सी ओप्शन यहाँ पर राइट अंसर हो जागा कोशन नमबर देखेंगे 50 जड छेतर में, जड की संग्रहित मात्रा या सिचाई से पहले चाहे गए ज़ल की मात्रा का अनुपात को क्या कहते हैं ज़ल अनुपरियोग दच्छता ज़ल वितरन दच्छता ज़ल संग्रहन दच्छता या ज़ल संचरन दच्छता इन चारों में से बताएए कौन सा correct answer हो जाएगा तो इसका correct answer हो जगा ज़ल संग्रहन दच्छता सी उप्षन आपर right answer हो जगा दोस्तों यदि आप लोगों को अग्रिकल्चर टीए कैन सूपरवाजर में selection लेना है तो इमानदारी के साथ चैनल को ज़लू सस्क्राइब करें यह आपका परिवार है जो सरकारी नोकरी की तरफ ले जाएगा question number 51 आपके screen पर आ चुका है ध्यान पूरवाग पढ़िए और इसका answer दीजिए question कर रहा गेहू में सिचाई निर्धारन किया जाता है उपलब दिजल का 25 परतिसत हरास होने पर उपलब दिजल का 25 परतिसत हरास होने पर गेहू में सिचाई का निर्धारन कर दिया जाता है ए उप्षन यहां पर राइट answer question number चलते हैं 52 पर 52 number question आपके screen पर आ चुका है ध्यान पूरवाग पढ़िए और answer दीजिए राजस्थान में खरीफ फसलों में सार्वधीक छेतरफल के अंतरगत है कपास, मक्का, बाजरा या जुआर तो इसका correct answer हो जागा बाजरा ठीक है C option यहाँ पर right answer हो जागा question number देखेंगे तिरपन धान में औसत हलिंग परतिसत होता है हलिंग परतिसत काफी important question होता है इसमें rice के अंजर बहुत बारी ग्यामों में आ चुका है 80% परतिसत 65%, 30% या 40% इसका जो correct answer हो जागा B option हो जागा 65% परतिसत यहाँ देखेंगे धान यानि कि पेड़ी में दाना और चिलका अनुपात धान का 2 तीहाई यानि कि 65.66% होता है 2 तीहाई होता 2 बटे 3 यानि कि क्या होता है दाना और चिलका का अनुपात ही क्या करलाता है Question number 4 Question आपके स्क्रीन पर है soybean है तिलेहनी फसल है दलेहनी फसल है तिलेहनी और दलेहनी दोनों फसल है या खाध्यान वाली फसल है तो इसका correct answer हो जागा यहां पर तिलहनी और दलहनी दोनों फसल है C option यहां पर right answer हो जागा यहां देखेंगे स्वयवीन मूल रूप से दलहनी फसल है लेकिन भारत में इसको तिलहन की रूप में उगा जाता है ठीक है भारत में इसको तिलहन की रूप में उगा जाता है बाकी स्वयविन जो है एक परकार की दलहनी फसल है इसलिए दलहनी दोनों C ओप्षन यहाँ पर राइट एंसर कोशन नबर चलते हैं पच्पन पर कोशन नबर पच्पन आपके स्क्रीन पर है निमने लिखित में से बिसेश का राजस्थान में कौन सा मिसरित फसल का उधारन ह ठीक है आपको बताना है चना पलस सरसूं सरसूं पलस गें हूँ मूफली पलस तील सरसूं पलस जोग इसका जो करेक्ट टैंसर हो जाएगा वो हो जागा C option मुंफली प्लस तील ठीक है C option यहाँ पर राइट एंसल हो जागा यहाँ पर देखें कि नोट में जबकि चना और सरसों अंतरा फसल है जिसको इंटरा करापिंग के नाम से जाना जाता है याद रखेंगे इंटरा करापिंग का उधरान पूछे तो चना सरसों यह आपको याद रखना है question number 56 नीम का उत्पति स्थान कहां है ठीक है नीम का उत्पति स्थान बताना है दच्छनी एफरीका, मध्य यूरोप या ओशन दच्छनी पूर्वी एशिया या चीन तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जगा यह हो जगा ओशन दच्छनी पूर्वी एशिया C option यहाँ पर right एंसर question number चलते हैं 57 57 number question आपकी screen पर है मूमफली जिसको pods कहा जाता है में दानों का परतिसत अनुपात कितना होता है 35 परसेंट, 50 परसेंट, 70 परसेंट या 40 परसेंट तो मूमफली के फली जो होती है उसमें दाने का परसेंटेज पूछ रहा है तो यहाँ पर C option हमारा correct एंसर हो जागा 70 परसेंट, ठीक है यहाँ देख सकते हैं दानों का परसेंटेज कितना होता 70 परसेंट, अगर यह छिलके का परसेंटेज पूछे तो वो हो जागा 30 परसेंट, ठीक है अगर ceiling परसेंटेज पूछे तो वो हो जागा 70 परसेंट question number 58, मुफली की आर्द विस्तारी किस्म कौन सी है आर्द विस्तारी किस्म पूछ रहा है variety R S 1, R S B 87, A के बारा, 24 या M 13 तो इसका जो correct answer हो जागा, वो हो जागा B option R S B 87, B option है हाँ पर right answer question number 69, जिया मेज यल, वनास्पतिक नाम किसका है जौर का, गौर का, बाजरा का, मक्का का, काफी अच्छा question है और easy question है तो इसका correct answer हो जागा, मक्का, मक्का का विग्यानिक नाम होता है जिया मेज, यल, ठीक है question number 60, 60 number question आपके screen पर आचुका है अरहर की एकल फसल के लिए प्रती हेक्टेर बीच की मातरा काम में ली जाती है तो अरहर की पूछरा है, अगर single फसल लेना है, एकल फसल लेना है तो उसमें एक हेक्टेर बीच की मातरा कितनी लगेगी दस से बारा किलोग्राम पर हेक्टर, बारा से पंदरा, पंदरा से बीस या बीस से पचीस तो इसका जो correct answer हो जागा B option, बारा से पंदरा किलोग्राम B option यहाँ पर right answer हो जागा Question number देखेंगे 61, रेतीली भूम में सबसे अधिक सूखा सैन करने वाली वह सिग्र पकने वाली, खरीफ की दलहनी फसल कौन सी है, चौला है, मूंग है, मोट है या उड़द है तो इसका जो correct answer हो जागा C option मोट हो जागा, C option यहाँ पर right answer Question number देखेंगे 62, 62 number question आपकी स्क्रीन पर है व्याधी किस फसल से संबंदित है, मूं, तील, स्वैवीन या मूफली, इसका correct answer हो जागा, D option मूफली से संबंदित है, कौला रोट यह व्याधी अंकुरन के बाद, यानि कि एसपर जिलस नाईगर नामक फंफूत की करन लगता है जो काली जड के नाम से भी इसको जाना जाता है, इसके बचाव के लिए करवेंडा जिम, धाई ग्राम, प्रैति किलो बीज, या ट्राइको डर्मा, 6 ग्राम, प्रैति किलो बीज की दर से उपचालित करते हैं अगर खड़ी फसल में लग गया है, तो क्या करेंगे, 0.3% कर्वेंडा जिम, सोयल ड्रैंचिंग के माधिम से हम इसका ट्रीटमेंट करेंगे कोशन नमबर 63, जड़िया एक उन्नत किस्म है, आपको बताना है जड़िया इसकी एक उन्नत किस्म है, काफी इंपर्टन कोशन है, और है मूँ, मोट या चौला तो इसका जो करेंट टैंसर हो जागा, मोट, ठीक है, C ओप्षन यहाँ पर राइट एंसर हो जागा चलते हैं कोशन नमबर 64 पर, कोशन नमबर 64 आपके स्क्रीन पर आ चुका है, बाजरे में इस्ट्राइगा की रोक्थाम के लिए, किस हर्विसाइड का परियोग किया जाता है, पैंडी मिथालीन, बावस्टीन, या मेटा क्लोर, या उप्रुक्त में से कोई नहीं तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जागा, पैंडी मिथालीन का परियोग करते हैं, ए उप्षन यहाँ पर राइट आंसर हो जागा कोश्चन नमबर देखेंगे 65, मूंग की बीजदर परती हेक्टेर, ठीक है, मूंग की बीजदर बताना है, आट से दस किलोगराम, बारा से पंदरा, पंदरा से बीस या बीस से पचीस तो इसका correct answer हो जागा 15 से 20 kg per hectare C option यहाँ पर right answer Question number देखेंगे च्छाचट मक्का का उद्गम स्थान ठीक है बताना है मक्का का उत्पति स्थान कहा है माना गया है अफरीका, अमेरिका, चीन या भारत तो इसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा B option कहां माना गया है अमेरिका माना गया है B option यहाँ पर right answer हो जागा या option में मध्ध अमेरिका भी दे सकता है मेक्सिको भी दे सकता है तो इसका उत्पति स्थान आपको याद रखना है Question number चलते हैं Sunset Sunset number question आपकी screen पर आचुका है मक्का के पौधी में क्या पाय जाता है या पहले silk निकलता है पहले नर्मंजर निकलता है या दोनों एक समय ही निकलते हैं या फ्रुक्त में से कोई नहीं बहुत बारे यहाँ पूछा गया है ये question तो इसका जो correct answer हो जागा पहले नर्मंजर निकलते हैं ठीक है बी option यहाँ पर right answer हो जागा question number देखेंगे answer गेहू जिसको दिप्ति काल के अंसार बताना है आल पर दिवस पौधा है दिर के दिवस पौधा है या day neutral plant है या इनमें से कोई नहीं तो गेहू का जो पौधा होता है यह होता है दिर के दिवस पौधा है लॉंग डे प्लांट होता है बी option यहाँ पर right answer हो जागा यहाँ देख सकते हैं मुखता रवी वाली फसलें लॉंग डे प्लांट होते हैं जितनी भी रवी वाली क्राप होते हैं सब लॉंग डे प्लांट होते हैं इन्हें पुस्पन के लिए चौदा घंटे से ज्यादा प्रकाश की आवशकता होती है ठीक है तो लॉंग डे में कौन-कौन सी क्राप पे आ जाएंगी याद रखेंगे यह हूँ जाव, जै, सरसो, चना, मसूर यह सब आ जाएंगी LDP में जलते हैं question number 69 69 number question आपकी screen पर है वह तापमान जहां तक Y को ठंडा करने पर संतिप्तिक करण हो जाता है उससे क्या कहते हैं ओस बिंदू कहते हैं या पिगलन बिंदू कहते हैं हिमी करण बिंदू कहते हैं या समिच्छात्मक बिंदू कहते हैं तो इसका जो correct answer हो जाएगा ओस बिंदू कहा जाता है ठीक है ये option यहाँ पर right answer हो जागा question नबर देखें सब्सक्राइब उचाई बढ़ने से वायो मंडलिया दाब घटता है बढ़ता है या इस्थिर रहता है या बढ़ती दर्म से बढ़ता है तो उचाई बढ़ने से वायो मंडल का दाब भी क्या होता है घटता है ये option यहाँ पर right answer हो जागा question नबर चलते हैं 71, 71 नबर question आपके screen पर है इस ट्राइगा जिसको रुखडी कहा जाता है कि जातिया आंसिक जड़ पर जीवी है पूंडता जड़ पर जीवी है या पूंडता तना पर जीवी है या आंसिक तना पर पर पोशी है तो इसका जो correct answer हो जागा आंसिक जड़ पर जीवी है ठीक है आंसिक जड़ पर पोशी है ये पर पोशी रहेगा याद रखेंगे यह option यहाँ पर right answer हो जागा यहाँ देखेंगे रुखडी बाजरा ज्वार आदी खरीफ धान फसलों का अल्प जड़ पर जीवी खर्पतव बार है ठीक है रुखडी की जड़ों में क्या पाई जाता है इस्ट्री गोल नमक तत्र पाई जाता है जो की इस ट्री गोल नमक तत्र पाई जाता है यह वह एक जाम बहुत बार पूश्च चुका है ठीक है चलते हैं question number 72 बार question number 72 आपके screen पर आ चुका है चलख खेती, जिसको shifting cultivation के नाम से जाना जाता है, या कह सकते हैं, इसको जोमी खेती भी कह सकते हैं, ठीक है? देश में बिस्तलित रूप से प्राचलित है, किन चेत्रों में है? दच्छिन पश्मी चेतर में या उत्री पूर्वी चेतर में या उत्री पश्मी चेतर में या उपरुक्त में से कोई नहीं तो आपको बताना है चल खेती, सिफ्टिंग कल्टिवेशन या जूमी खेती कौन से चेतर में की जाती है तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जाएगा वो जगह उत्री पूर्वी चेतर में की जाती है यहाँ देख सकते हैं देश के उत्री पूर्वी भाग में जैसे आसाम हो गया, मेगाले, जारखंड, आधी राज्यों में जंगलों को नश्ट करके धान की खेती करते हैं जो कि परतेक एक या दो वर्स बाद और उत्ता शक्ति कम होने पर खेत बदल कर दूसरी जगह जंगल नश्ट करके धान की खेती करना क्या कहलाती है, चल खेती कहलाती है या जूमिंग खेती के नाम से जाना जाता है ठीक है, तो यहाँ पर B option हमारा right answer है, question number चलते है 73, 73 number question आपके screen पर आ चुका है, ध्यान पूरोग पढ़िए और answer दीजिए, lycimeter किसी नापनी के काम आता है, आपको बताना है, lycimeter से क्या मापा जाता है, वास्पी करन, वास्पो सर्जन या प्रस्वेदन या वर्सा, तो lyc lycimeter से मापते हैं, वास्पो सर्जन, ठीक है, B option यहाँ पर याद रखेंगे, lycimeter से वास्पो सर्जन मापा जाता है, B option यहाँ पर right answer, question number देखेंगे 74, 74 number question आपके screen पर है, नियुन्तम ताप मापी में भरा होता है, आपको बताना है, नियुन्तम ताप मापी में क्या भरा ज जाता है, यहाँ देख सकते हैं, alcohol अधिक ठंड को, अधिक ठंड में जमता नहीं है, इसलिए minimum thermometer में काम में लिजा जाता है alcohol को, जबकि maximum पूछे, maximum thermometer में किसका परियोग करते हैं, पारा का परियोग करते हैं, याद रखेंगे, पारा भरा रहेता है उसमें, question number देखेंगे 75, हवा में निशित मात्रा की आदर्ता होने पर सापेच आदर्ता अधिक होगी, उचितापमान पर, निम्न तापमान पर, या समान रहेगी, या इनमें से कोई नहीं, तो इसका जो correct answer हो जागा, वो हो जागा B option, निम्न तापमान पर, ठीक है, B option यहाँ पर, right answer, question number चलते हैं, 76 number question आपकी screen पर आ चुका है, काफी आसान question है, भारतिय मौसम बिभाग, IMD, कहां पर इस्तित हैं, जोदपूर में, चेनई में, पूने में, या मुंबई में, तो इसका जो correct answer हो जागा, पूने के अंदर इस्तित है, C option यहाँ पर, right answer हो जागा, question number देखेंगे, 77, वाई मंदल के अंदर जो नतरजन की percentage होती है, वो होती है, 78.09%, ठीक है, D option यहाँ पर, right answer हो जागा, यहाँ पर देख सकते हैं, वाई मंदल में, आजतन के अधार पर, परमुख गैस नतरजन, कितना, 78.09%, दूसरे स्थान पर, oxygen, 20.25%, तीसरे स्थान पर, argon, 0.1%, और चौथे स्थ जाते हैं, कोशन अबर देखें, 78, परकास अंसलेशन सक्री है, जिसको P.A.R. कहा जाता है, विकरन की तरंग धेरे सीमा कितनी रखी जाती है, यम यम में बताना है, ठीक है, तो देख लेते हैं, option, आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं, तो इसका जो correct answer हो जागा, वो हो जागा 400 से लेकि 700 यम या 0.4 से लेकर 0.7μ, ठीक है, बी option यहाँ पर right answer हो जागा, question नबर देखेंगे 89, भूमद रेखा पर स्रोब मंडल की उंचाई है, 8-10 km, 17-18 km, 25 km या 32 km, तो इसका जो correct answer हो जागा, वो हो जागा हमारा बी option, 17-18 km, बी option यहाँ पर right answer, question नबर चलते हैं, 80 पर, 80 number question आपकी screen पर आ चुका है, ध्यान पूरोग पढ़ें और answer दें, निम्न मेंसे कौन सी परजाती, दल दल भूमी है तो उप्यूक्त है, selix, species, यह हमारा correct answer हो जागा, यह option, ठीक है, selix, species जो है, यह दल दल भूमी के लिए उप्यूक्त पर जाती है, हर साल बदलना चाहिए, दो साल में बदलना चाहिए, चार से पांच साल बदलना चाहिए, या बदलने की कोई आफशकता ही नहीं है, तो इसका correct answer हो जागा, यहाँ पर A option, ठीक है, हर साल बदल देना चाहिए, A option यहाँ पर right answer हो जागा, कोईशन नमर देखेंगे, 82, 82 नमर कोईशन आपकी स्क्रीन पर आच चुका है, गियहों में पाए जाने वाला प्रोटीन कहलाता है, जीन कहलाता है, गलुटीन कहलाता है, धूरीन कहलाता है, या रिसीन कहलाता है, तो इसका जो correct answer हो जागा, गलुटीन कहलाता है, A, B option यहा करते हैं, 83, 83 नमर कोईशन आपकी स्क्रीन पर है, 6 पंक्ति वाले जो कावा नस्पति के नाम बताना है, होडियम वाल गयर, या होडियम एरेगुलर, या होडियम डेश्टी कौन, या उप्यूक तुमेंसे कोई नहीं, तो इसका जो correct answer हो जागा, वो हो जागा, A option, होडियम वाल गयर, 6 पंक्तिओं वाला गयर, अगर यहाँ पर दो पंक्तिवाले गयरों का वेग्यानिक नाम पूछ ले, तो आपको याद रखना है, होडियम डेश्टी कौन, ठीक है, या दो पंक्तिवाले गयरों का वेग्यानिक नाम है, याद रखना है, चलते हैं, question number 84, 84 number question screen पर है, राजस्थान में गन्य की औसत वीजदर कितनी है, 10 से 15,000 टुकड़े पर हेक्टेर, 20 से 25,000 टुकड़े पर हेक्टेर, या 25 से 30,000 पर हेक्टेर, या 40 से 50,000 टुकड़े पर हेक्टेर, तो इसका जो correct answer हो जागा, वो हो जागा 40 से 50,000 टुकड़े पर हेक्टेर, D option यहाँ पर राइट एंसर हो जागा कोश्चन नमर देखेंगे 85 भारत में तिलहनी फसलों पर तकनीक मिशन जिसको TMO कहा जाता है इसके स्थापना किस वर्स होई थी 1986, 1986, 1996 या 1996 तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जागा 1986 यह ओप्षन यहाँ पर राइट एंसर हो जागा कोश्चन नमर देखेंगे 86, डबलू यचो यफ ए ओ द्वारा दैनिक भोजन में दलहन की मात्रा कितना पर योग करने के लिए कहा गया है देखते हैं ओप्षन, ओप्षन आपके स्क्रीन पर आचुके हैं, 64 ग्राम पर डे, 40 ग्राम पर डे या 80 ग्राम पर डे या इनमें से क कोई नहीं, तो इसका जो करेक्ट एंसर हो जागा, वो हो जागा 40 ग्राम प्रती दिन, डाल की आफश्चता पड़ती है, एक मनश्च को, ठीक हैं, 2 ओप्षन यहां पर राइट एंसर हो जागा, पोश्चन नमर देखें 87, भारत में गन्ने से सक्कर की रिकवरी का परतिशत क्या है, ठीक है, 6 से 8, 8 से 10, 10 से 15 या 4 से 6, तो भारत में गन्ने से सक्कर की रिकवरी का परतिशत आपको बताना है, कितना रखते हैं, तो 87 का जो हमारा करेक्ट एंसर हो जागा, C ओप्षन, यानि कि 10 से 15 परतिशत, C ओप्षन यहां पर राइट एंसर, कोश्चन नमर राइट एंसर हो जागा, वो हो जागा, 3,333,000, D ओप्षन यहां पर राइट एंसर, कोश्चन नमर देखेंगे, 89, कुसुम के तेल, खून में कोलस्टरोल को कम करने की छमता, उसमें अधिक मातरा में उपस्तित पदार्थ की करण होता है, ठीक है, कुसुम के तेल के अंदर, खून के अंदर जो कलस्टरोल होते हैं, उसको कम करने की छमता, किसकी उसके अंदर अधिकता होती है, जिसकी करण करण ऐसा होता है लेनोलिक एसिट की करण या ओलिक एसिट की करण या इस्ट्राइक एसिट की करण या पामीटिक एसिट की करण तो इसका करेक्ट एंसर हो जगा लेनोईक एसिट की करण ठीक है कुसुम के अंदर कुसुम के तेल होता है उसके अंदर लेनोईक एसिट की मात् ताम करता है हिर्दय रोगियों के लिए बहुत अच्छा माना गया है कुसुंका जो तेल होता है ठीक है तो याद रखेंगे तो इसके अंदर पाए जाता है लेनोईक एसीड चालते हैं कोश्चन नब्बे पर पोश्चन नब्बे आपके स्क्रीन पर आ चुका है वर्षा अधारी छेत्रों में मक्का की फसल के लिए अत्यधिक उपयोगी निराई गुडाई यांतर कौन सा है है हैंड हो विल हो उदाली या ब्लेड हो तो इन चारों में से बताए कौन सा करेक्ट एंसर हो जागा तो वर्षा अधारी छेत्रों में मक्का की बवाई के लिए अत्यदिक उपयोगी निराय गुड़ाई यांतर कौन सा हो जागा तो इसमें A option हो जागा A option यहाँ पर right answer राजस्थान के लिए जोकी लमण रोधी किस्म कौन सी है RDB1, RD31 या BL2 या राजकिरान तो इसका जो correct answer हो जागा C option BL2 C option यहाँ पर right answer लगु धान फसल जो सूखा प्रतिरोधी है कोदो, रागी, काकून या सामा तो इसका जो correct answer हो जागा A option कोदो, A option यहाँ पर right answer हो जागा question अबर देखेंगे 93 अफिम में परमुक्ता अलकॉलाइट्स होता है nicotine, morphine, nimidine या इन में से कोई नहीं तो बताना है अफिम के अंदर कौन सा इलकॉलाइट्स पाया जाता है तो इसका जो correct answer हो जागा B option, morphine पाया जाता है ठीक है, B option यहाँ पर right answer हो जागा question अबर देखेंगे 94 आलू की बीज, जिसको कंद कहा जाता है प्रति हेक्टेर औसत बीज दर कितनी है एक से 8 कौन्टल, आठ से 15 कौन्टल 15 से 22 कौन्टल या 22 से 30 कौन्टल तो इसका जो correct answer हो जागा 15 से 15 से 22 कौन्टल C option यहाँ पर right answer हो जागा ठीक है, C option right answer question अबर देखेंगे 95 तराई development corporation निमन की साहता से स्थापित हुआ, आपको बताना है तराई development corporation किसकी साहता से अस्थापित हुआ option देख लेते हैं option आपके screen पर आ चुके है UNO या Rockefeller Foundation या World Bank या FAO तो यहाँ पर पूछा था तराई development corporation जिसको TDC के नाम से जाना जाता है इसकी साहता के दौरा स्थापना हुई थी तो यह हुई थी World Bank के दौरा ठीक है C option यहाँ पर right answer question number देखिंग च्छानबे accuracy set के स्थापना इनकी अनुवानशिक शम्ता को बढ़ाने के लिए की गई थी किनकी अनुवानशिक शम्ता को बढ़ाने के लिए की गई थी यह आपको बताना है बाजरा चारा अरहर मक्का सरसों गेहु कपास या स्वभीन चारा कपास चना या मक्का चावल गेहु आलू तो इसका correct answer हो जगा यह option ठीक है बाजरा चारा अरहर मक्का ठीक है यह option यहाँ पर right answer हो जगा एक्रिसेट का पूरा नाम होता है International Crop Research Institute of Semi-Arid Tropics ठीक है इसके अस्थापना होई थी 1972 में कहाँ पर पठान चेरू हैदराबाद में इस्तित है यह आर्द सुस्क छेत्रों में उगाई जाने वाली फसलें जैसे जवार बाजरा अरहर मक्का की सुखा रोधी किस्मों के विकास के लिए की गई है कोशन नमर चलते हैं 97 97 नमर कोशन आपकी स्क्रीन पर आज चुका है ध्यान पूर्वक पढ़िए एंसर दीजे एलफा एलफा एक फलिदार पोधा है जिसका परियोग सस्या वरतन में किया जाता है देखते हैं option मिट्टी के जल अंस की प्रतिपूर्थी करने के लिए क्योंकि इसमें जड़ें बहुत गहरी होती है यह चरण की रोगथाम करता है मिट्टी के गंधक अंस की प्रतिपूर्थी करने के लिए या मिट्टी के nitrogen अंस की प्रति पूर्थी करने के लिए तो इसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा D option मिट्टी के nitrogen अंस की प्रति पूर्थी करने के लिए इसका परियूख किया जाता alpha-alpha का ठीक है तो यहाँ पर D option हमारा right answer हो जागा question number चलते हैं 98 98 number question आपकी screen पर आ चुका है गेहू बीज के लिए अधिक्तम नमी की मातरा कितनी है 9 से 10, 10 से 11, 11 से 12 या 12 से 13 तो पूछरा गेहू बीज के लिए अधिक्तम नमी की मातरा कितनी रखी जाती है तो इसका जो correct answer हो जागा 11 से 12 C option यहाँ पर right answer question number देखेंगे 99 चूहे के देनिक खाना खाने की छमता है उसके सरीर का वजन का 35% उसके सरीर का वजन का 30% उसके सरीर का वजन का 10% या प्रूट में से कोई नहीं तो इसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा C option उसके सरीरिक वजन का 10% ठीक है? C option यहाँ पर right answer हो जागा question number चलते हैं 100 100 number question आपके screen पर आ चुका है रागी अच्छा सरोत है लोह तत्व का, calcium का, protein का या vitamins का तो रागी जो होता है अच्छा सरोत माना जाता है लोह तत्व का, यह option यहाँ पर right answer हो जागा question number देखेंगे 101 मक्का का मुख प्रोटीन है ठीक है, मक्का का मुख प्रोटीन बताना इसमें से कौन से होती है तो मक्का की प्रोटीन मुख रूप से होती, gene होती है याद रखेंगे मैं सा, C option यहाँ पर right answer question number 102 सारोधिक बीटा के रोटीन पाया जाता है गेहों में, सक्कर में, अंडे में या हरी पत्तेदार शब्जियों में तो सारोधिक बीटा के रोटीन के मातरा पाया जाती है हरी पत्तेदार शब्जियों के इंदर D option यहाँ पर right answer हो जागा question number देखेंगे 103, निम्न में से कौन सा पोधा परपोसी इस्तम्ब का पूर्ण पर जीवी है इस्तम्ब का पूर्ण पर जीवी इसमें से कौन सा है, option देख लेते हैं तो इस्तम्ब का पूर्ण पर जीवी पूछा था तो इसका जो correct answer हो जागा अमर बेल, ठीक है D option यहाँ पर right answer हो जागा question number देखेंगे 104 104 number question आपकी screen पर है sulfur किस अमिनो अमल का एक घटक है arginine, histidine, या cystidine, या lysine तो इसका जो correct answer हो जागा वो हो जागा C option ठीक है C option यहाँ पर right answer हो जागा question number देखेंगे 105 वह हार्मोन जिसके संसलेशन हेतु iodine आउशक है oxytoxin, estrogen, androgen या thyroxine तो इसका जो correct answer हो जागा thyroxine, ठीक है, D option यहाँ पर right answer हो जागा question number चलते हैं 106 106 number question आपकी screen पर आ चुका है बीजों को सुखाने के लिए उच्च ताकमान सीमा मानी जाती है 60 degree centigrade 70, 80 degree centigrade या 90 degree centigrade तो इसका जो correct answer हो जागा 60 degree centigrade पर सुखाय जाता है बीजों को याद रखेंगे question number 107 अनाज के आदरता अंस को घटा कर भंडारन है तो निमन लिखित सुरच्छित अस्तर तक लाए जाता है 10 से 12 पर 30, 12 से 14, 12 से 16 या 12 से 18 तो इसका जो correct answer हो जागा ए उप्षन 12 से 10 से 12 परसेंट ए उप्षन यहाँ पर right answer हो जागा अनाज के लिए पूछ रहा है तो अनाज के लिए 10 से 12 हमेशा आप याद रखेंगे question number 108 बरानी छेतरों के लिए मक्का की किस्म कौन सी है गंगा 2, माही धोण, नौजोत या गंगा 5 इसका correct answer हो जागा यहाँ पर माही धोण, बी उप्षन यहाँ पर right answer question number चलते हैं 109 पर 109 number question स्क्रीन पर आचुका है मक्का में खरपतवार नियंतरण है तो बीज जमाव पूरू या फसल उगने से पहले जिसको कह सकते है कौन से खरपतवार नाशी रसान का काम में लिया जाता है मक्का में खरपतवार नियंतरण के लिए फसल उगने से पहले कौन से खरपतवार नाशी का काम में लिया जाता है 240, एल्टराजीन, फ्लू कलोरोलीन या फ्लू कलोरोलीन से कोई नहीं तो इसका जो करेक्ट टैंसर हो जगा एल्टराजीन का परियुक करते हैं फसल उगने से पहले इसका परियुक करते हैं मक्का में ल्टराजीन का तो बी उप्शन यहाँ पर राइट एंसर हो जागा कोश्चन नमर देखेंगे 110 चीनो पोडियम एल्बम के बीज बिभव हैं आपको बताना है चीनो पोडियम एल्बम जब कि चौलाई जिसको अमरेंथस कहा जाता है इसका बीज प्राप्त होते हैं एक लाख चानवी हजार बीज प्रति पोड़ी प्राप्त होते हैं ठीक यह भी कोश्चन पहुत बार एक जहां पूछा है देते खरबतवार नासी है या उप्युक्ति में से कोई नहीं तो इसका जो correct answer हो जाएगा बहु अर्सी खरबतवार नासी है B option यहाँ पर right answer हो जाएगा कास का बनास्वतिक नाम है यह किसका विग्यानिक नाम है सिकेरम, स्पॉंटेनियम कास का बनास्वतिक नाम है याद रखेंगे इसको टिगर ग्रास के नाम से भी इसको जाना जाता है इसका जो परवर्धन होता है यह राइजोम के दोरा होता है यह भी पुशा गया है बहुत बार कि कास का जो परवर्धन किसके दोरा होता है त्राइजोम के द्वारा होता है कोश्चन नमबर 112 निम्द में से ओन पर जीवी खरपतावर कौन सा है फलेरिस माइनर ओरो बैंकी स्पेसीज या ट्राई एंथोना स्पेसीज या आरजी मौन मेक्स काना तो इसका करेक्ट एंसर हो जागा ओरा बैंकी आज की वीडियो आप लोगों कैसे लगी कमेंट के अंदर बताईएगा लाइक करिएगा चैनल पे नए आएएँ सब्सक्राइब करिए कल फिर मुलाकात करते हैं इससे आगे के परशनों को लेके आएँगे एग्रोनामी के कल फिर मुलाकात करते हैं पतक सभी लोगों को धन्यमाद